हर फसल के तारा शामार मुंग बीन में भी खर्पदबार एक बहुत बड़ी चुनोती होता है खर्पदबार में प्रमूख है साथी, लशुआ, हजारदाना, जोंगली चुलाई, जोंगली जूट, मोथा, बाइपर घास, माकडा, इत्ता दी मुंग का सुरू में ब्रिद्धी कौम और हाइट कौम होने के कारण इन सब खर्पदबार का दबदबाब बने रहती है और ठीक समय पे इन सब खर्पदबार का नियंतरन ना किया गया तो मुंग का उपज में भारी मात्रा से नुक्सान पोचाईती है खर्पदबार नियंतरन का बहुत सारे विद्या है जैसे हाथ से निकलना, सुनन जुताई, विद्य दोरा, फसल, मेरो में खेती, अंतर फसलिकरण, मिस्सित फसलिकरण, फसल अबसेस का विछावन और खर्पदबार नासी होता है खर्पदबार नियंतरन के लिए शुरू में मुंग के बुवाई का एक दो दिन बात पेनिमिथिली नमक एक दबाई का एक किलोग्राम पोती हेक्टार का हिसाब से छीड़काप करना परता है आभी सबी खेतों में मुंग करीब करीब 20-25 दिज़ का आसपास हो गए इस समय इमाज यथाबीर नामका एक दबाई परतात्र ग्राम इमाज यथाबीर पोती हेक्टार का हिसाब से छीड़काप करना चाहिए पानी में घोल बना कर इनका छीड़काप होना चाहिए और छीड़काप के समय कम से कम जो नैपसक स्प्रेयर और फ्लैट फेर नोजल का स्तामाल होना खर्पदबार नासी प्राइब के लिए उतियाबश्रक है जिस खेतों में मोथा का दबदबाब है ज्यादा प्रकोफ है उहाँ पे इस इमाज़र ताभीर स्प्रेय करने के बाबचूत एक हलका सा हैंड वीडिंग अर्टाथ हाथ से खर्पदबार को निकालना पड़ेगा खर्पदबार नियंतरन के लिए जल प्रबंदन एक महत्पूर्ण है ज्यादा पानी सामाल करने से खर्पदबार का दबदबाब बना रहता है तो इसलिए कम से कम पानी दो तिन सिचाई बारिस को देखते हुए किसान भाय को करना चाहिए और इस समय सामार मुंबे शुरू-शुरू में पत्ति छेदक और पत्ति मोडर कीट का प्रादूर्भाव होता है इसलिए मेटासिस्टक असवा रोगोर नाम का एक दावाई तीन से चार एमेल पोथी लीटर पानी में घोल बनाकर शिर्काग परना चाहिए इसके इलावा इस समय नहीं लेकिन कुछ समय बाद मुंका पत्ति पिला पत्ति क्या सारे पोद पिला हो जाता है विशानु रोग है तो तुरंद उस पोद को वहां से फिल से निकालके बहार को ही राग दे और इसको मित्ती विगार दी और इसके लिए इनका कारन जो है सफेद बोख्य होता है तो मेटासी स्टॉक और रोगोर डालने से इनका प्रकोप कम हो जाता है फिर भी ज्याधा है तो फिप्रोनील नमक एक दावाई का दो एमेल पोती लीटर पानी में घोल अगर सिर्काप कर सकते हैं